कस्टबे के इर्वेल्वेस्ट्येशन परिसर में बने शौपचालियों के स्थिती बहुत ही बधाले शौपचाले शतिग्रस्थ हो गया है तो गंदिगी का भी अमबार है दूर दराद से यात्रियों को काफी परिशानी जिलने पड़ रही है धार्मिक नगरी राम देवरा में प्रति दिन सेक्ड़ यात्री ट्रेन से यात्रा करते हैं लेकिन यहां से यात्रा करने वाले यात्रियों की सुबधा किलिए बने शौपचाले की विवस्था चाक्चवबंद नहीं है सुमार को हमारे संबाद दाता की योड से स्टेशन पर शबचाले विवस्था की पड़ताल की गई तो कहीं ध्वस्त तो कहीं गंदिकी का अमबार मिला स्टेशन पर बना शबचाले पानी आदे की सुबिधाओं के अभाव में यात्रियों के उप्योग में नहीं आ रहा है बही साफ सफाई के अभाव में गंदिकी की वचे से यात्रियों के किसी काम का नहीं है शबचाले के अंदर फैली गंदिकी से चारों तरफ भैंकर बद्बू फैली रहती है जिस कारण यात्रियों का वहां खड़े होकर ट्रेन का इंतजार करना भी मुश्किल हो जाता है एक गुजरात की महिला यात्री ने बताए कि स्टेशन के अंदर बने शबचालियों के अंदर फैली गंदेगी के कारण इनका इस्तवाल करने में परिशानी होती है उनका कहना है कि महिलाओं को तो और ज्यादा परिशानियों का सामना करना पड़ता है एक अंदर यात्री का कहना था कि सरकार हर साल रेलवे के रख रखाओ पर लाकों रुपए खर्च करती है लेकिन उसके बावजुत शबचालियों की हालत इतनी बत्तर है